दोस्तो साउथ फिल्म इंडॉस्ट्री की ब्लॉग बस्टर फिल्म बाहु बली और केजीएफ के अलावा भी एक और रोमान्चक फिल्म है जिसे दर्शकों ने अपना बेहत प्यार दिया था और वो है सराई नोडू जिसमें खुबसूरत जोडी अलु अर्जुन और रकुल प्रीट सिंग ने अपनी सिजलिंग लव केमिस्ट्री से ना सिर्फ फिल्म को सूपर डूपर हिट बनाया था बलकि फिल्म इतनी आदकार साबित हुई थी कि दर्शकों के दिलों से आज भी इस फिल्म का खुमार नहीं गया है लेकिन अग साउथ की फिल्म होने की वच्छ से नौर्थ इंडियन ओडियंस कहीं न कहीं इस एंटर्टेन्मेंट से दूर रह गई थी पर अब फिल्म डिरेक्टर जल्द ही सराई नौरू के हिंदी रीमेक एके एम टू मुवी के साथ कमबाक करने वाले हैं जी हाँ हमें जल्द ही एकेम टू मुवी देखने को मिलने वाली है तो इसलिए आज की हमारे इस वीडियो में आप जानेंगे की कौन सी होगी उसमें स्टार कास्ट क्या कहानी होगी और फिल्म कब तक आएगी अगर आप भी इन सभी सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो बस बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक लेकिन इससे पहले इस रुमान चुक फिल्म के लिए एक लाइक तो बनता है आई नोडू साल 2016 में बड़े परदे पर प्रसारित की गई एक तिलगू भाशा की फिल्म थी जिसे बोया पती श्रीनू के डिरेक्शन में बनाया गया था ये एक भूत पूरो सैनिक गणा बने अलो अर्जुन की उस कहानी पर आधारित थी जो नियाए के सचे रास्ते पर चलते हुए बुराईयों का खात्मा करता है लेकिन इसी बीच गणा की लवर महालक्ष्मी बनी रकुलप्रीत सिंग गणा को अपना व्यभार बदलने की हिदायत देती है बस फिल्म की इसी कहानी को दर्शको द्वारा बेहत जादा पसंद किया गया था साथी फिल्म की अदर कास्ट ने भी अपने अपने किर्दारों को बेहत खुबसूरती से परदे पर उतारा था जाहे फिर बात कैथरिन ट्रेसा की हो या ब्रह्मा नंदम की इसलिए तो इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड़ कमाई की थी लेकिन एक तेलगू भाषा की फिल्म होने की वज़ह से अब मशूर हिंदी फिल्म डिरेक्टर जल्द ही नॉर्थ इंडियन ओडियन्स की इस एक्साइटमेंट पर ब्रेक लगाने आ रहे हैं वो भी सराई नोडू फिल्म की हिंदी वर्जन A.K.M.2 के साथ जी हाँ हमें जल्द ही सराई नोडू फिल्म का हिंदी वर्जन A.K.M.2 देखनी को मिलने वाला है खबरों के मताबिक बताया जा रहा है कि इस फिल्म को हिंदी फिल्मों की फेमस डिरेक्टर एहमद खान द्वारा डिरेक्ट किया जाएगा जिसके कॉंसेप्ट पर काम शुरू किया जा चुका है साथ ये एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है जिसमें हमें एक्शन के साथ-साथ रोमांस और कॉमेडी का भी डबल डोस देखनी को मिलेगा और फिल्म को पाच भाशाओं में डब किये जाने की वजह से हर एक शक्स इसका पूरा मज़ा भी उठा सकता है वही अगर बात की जाए फिल्म की स्टार कास्ट की तो फिल्म में हमें में लीड अक्टर के तौर पर बॉलिवुड के सिंखा मियानी की अज़देवगन नज़र आएंगे वही फिल्म में खुंखार खलनायक की तोर पर अभिनेता आशीश विद्यार्थी को देखा जाने वाला है जिनकी दूसरी फिल्मों के मताबिक इस फिल्म में और भी ज़ाधा धाकर अन्दास देखा जाएगा लेकिन अभी तक इन में से कुछ कलाकारों ने फिल्म में काम करने के लिए अपनी कोई confirmation नहीं दी है जिसकी वज़ा से फिल्म की shooting प्रोसेस में थोड़ी देरी हो सकती है पर आप दर्शुकों की बीच अभी से ही फिल्म को लेकर काफी क्रेज साफ तोर पर देख सकते हैं तो दोस्तों आप कितने excited हैं 1am 2 movie में अज़े देवगन और क्यारा आडवानी की इस जोड़ी को देखने के लिए आप हमें comment box में comment करके जरूर बताएं साथी बड़े परदे से जुड़ी ऐसी और दिल्चस्प खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें